हेलो बच्चों, कैसे हैं? हम लोग आज फिर दूसरी क्लास पे आ गए हैं। मैकेनिकल वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स करने जा रहे हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बाद में करेंगे, मैकेनिकल वेव्स पहले करेंगे। यांत्रिक तरंगे, तो यांत्रिक तरंगे जो है आप दो तरीके की होती हैं। एक जो है आपका इसमें जो माध्यम पर डिपेंड करती है और दूसरी जो होती है जो माध्यम पर डिपेंड नहीं करती है। तो आप यहाँ पर देखिए, ये तरंग दो तरीके के हैं। यहाँ पर एक जो है आपका यहाँ पर मैकेनिकल वेव है। मैकेनिकल वेव में पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा है कि तीन टाइप्स होते हैं। पहला नाम है इसका जिसको बोलते हैं ऑडिबल या श्रव्य तरंगे बोलते हैं, जिसको हम सुन सकते हैं। और दूसरा जो होता है इसे बोलते हैं इंफ्रासोनिक या अपश्रव्य तरंगे, जिसको हमारा कान सुन नहीं सकता है। और तीसरा होता है अल्ट्रासोनिक या पराश्रव्य तरंगे, इसको भी हमारा कान सुन नहीं सकता है। तो आपको इसमें कुछ सवाल अभी बताने हैं। जैसे जैसे बोला जाए कि मच्छर किस तरीके की तरंगे उत्पन्न करता है, तो ये तीन तरीके के तरंगे हैं जिसको बोलते हैं ऑडिबल, इंफ्रासोनिक और अल्ट्रासोनिक। मच्छर जब भनभनाता है तो अपने अंदर से किस तरीके की तरंगे उत्पन्न करता है, तो ऑप्शन में ये सब आएंगे, अल्ट्रासोनिक, इंफ्रासोनिक या ऑडिबल। और दूसरी है कि भूकंप तरंगे किस तरीके की तरंगे होती हैं। जब भूकंप कभी आता है तो क्या हम सुन पाते हैं उसको? अगर हम सुन ले पहले से तो क्या होगा, हम सुविधाओं से बच जाएंगे और जो एक्सीडेंट या दुर्घटना होते हैं उससे बच जाएंगे सारे लोग। तो ये बताना है आपको कि इनमें किस तरीके की तरंगे होती हैं, अल्ट्रासोनिक, इंफ्रासोनिक या ऑडिबल। तो एक तरह की तरंग तरंगे की तरंगे, इसको बोलते हैं हम हिंदी में श्रव्य तरंगे, जिसको सुन सकते हैं। इसको बोलते हैं अपश्रव्य तरंगे, अपश्रव्य, और ये है आपका पराश्रव्य। तो एक एक करके हम लोग इसको अब करने वाले हैं पराश्रव्य तरंगे। तो श्रव्य तरंगों की जो वेव लेंथ है या तरंग दैर्ध्य है या फ्रिक्वेंसी जिसे बोलते हैं हम, तो यहाँ पर 20 हर्ट्ज है। 20 हर्ट्ज अगर होते हैं तो उसे हम श्रव्य तरंग बोलते हैं। और इधर आप लिख सकते हो बीस हजार, बीस हजार हर्ट्ज या two twenty into ten to power three kilo hertz बोलते हैं। तो ऐसी तरंगे जिसको हमारा कान सुन सकता है वो कहाँ से होती हैं, 20 से 20,000 हर्ट्ज तक। तो ये तरंगे जो है हमारे कानों के द्वारा सुनी जाती हैं और इसमें जो आती है तरंग उसको बोलते हैं साउंड या ध्वनि। तो ध्वनि को हम इसको आगे पढ़ेंगे, क्योंकि ये एक स्पेशल केस बनेगा इसमें। तो साउंड जो है 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक के होते हैं, जिसको हमारा कान आसानी से सुन सकता है। अपश्रव्य तरंगे क्या होती हैं? 20 हर्ट्ज से कम होती हैं, 20 हर्ट्ज से कम होती हैं तो उसको हम बोलते हैं अपश्रव्य, इसको भी हमारा कान नहीं सुन पाता है। पराश्रव्य जो होता है वो बीस हजार से अधिक होता है, बीस हजार से क्या होता है? अधिक होता है। तो तीन रेंज हो गए आपके, एक ऑडिबल, दूसरा इंफ्रासोनिक और तीसरा अल्ट्रासोनिक। तो हम करें साउंड को हम इसको आगे पढ़ेंगे। अब इंफ्रासोनिक की बात करते हैं कि इंफ्रासोनिक क्या होती हैं। देखिए, जब कभी भी समुद्र में कोई लहर आती है या सुनामी आने वाली होती है तो आप लोगों ने गौर किया होगा कि उसके अंदर जो रहने वाली मछलियां हैं या वेल हैं या शार्क हैं, वो क्या होते हैं, पानी के ऊपरी सतह पे आ जाती हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर ये क्षमता होती है कि उन तरंगों को पहचान लेते हैं और उनको बेचैनी होने लगती है, जिसकी वजह से जो समुद्र के आसपास के लोग रहते हैं उनको पता चल जाता है कि यहाँ पर कुछ होने वाला है। ठीक है, और अगर तूफान आने वाला होता है तो कुछ चिड़िया होती हैं, <laughs> वो चिड़िया जो है चहचहाने लगती हैं, बेचैन हो जाती हैं। और जब और कभी ऐसी कुछ घटनाएं होती हैं तो अपने होल से या बिल से सांप, बिच्छू या जितने भी जमीन के भीतर रहने वाले जानवर होते हैं वो भी बाहर आ जाते हैं, क्योंकि उस तरीके के तरंगे वहां पर आते हैं जिसको हम नहीं सुन पाते हैं, केवल ये कुछ जानवर ही सुन पाते हैं। तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि 20 हर्ट्ज से कम तरंगे जो उत्पन्न करती हैं वो सब आते हैं आपके इंफ्रासोनिक में। तो इंफ्रासोनिक साउंड उत्पन्न करने वाले जानवर कौन-कौन से हैं, तो इसको आपको देखना है। इंफ्रासोनिक साउंड या इंफ्रासोनिक ध्वनि, अपश्रव्य ध्वनि या अपश्रव्य तरंग उत्पन्न करने वाले ध्वनि उत्पन्न करने वाले कौन-कौन से जानवर होते हैं, तो उनके नाम लिखना है यहाँ पर। तो पहला है वेल, वेल उत्पन्न करता है। <laughs> दूसरा है डॉल्फिन, डॉल्फिन भी ऐसी ध्वनि उत्पन्न करती है। एक डॉल्फिन दूसरे डॉल्फिन से पानी में कैसे बातचीत करते हैं, कैसे संदेश भेजते हैं, तो वो भी अल्ट्रा इंफ्रासोनिक से ही करते हैं। वेल एक दूसरे से कैसे आपस में संदेश उत्पन्न करते हैं, तो वो वेल जो है, डॉल्फिन और फिश मछलियां भी जो है आपस में एक दूसरे से कैसे बातचीत या संकेत देते हैं, वो सब इंफ्रासोनिक होता है, जिसको हम लोग नहीं सुन पाते हैं, ये लोग आपस में सुन लेते हैं। तो ठीक है, तो ये आपका है सीज्मिक वेव, सीज्मिक वेव या इसको बोलते हैं हम भूकंपीय तरंग। तो भूकंप में उत्पन्न भूकंपीय तरंग, तो भूकंप में उत्पन्न होने वाली तरंगे किस तरीके की तरंगे होती हैं? इंफ्रासोनिक होती हैं।
ठीक है, तो ये कुछ बातें हमको याद रखना है। जो राइनोसिराज होता है, गैंडा, गैंडा भी जो है इस तरीके के तरंगे उत्पन्न करता है और इस तरीके के तरंगों को सुन लेता है जिसको हमारा कान नहीं सुन पाता है। ठीक है, तो यहाँ पर स्नेक भी लिख सकते हैं, सांप लिख सकते हैं और पक्षी भी लिख सकते हैं। कुछ ऐसे पक्षी होते हैं जो इस तरीके की तरंगे सुन लेते हैं, लेकिन मनुष्य इसको नहीं सुन पाता है। तो ऐसी तरंगों को अपश्रव्य तरंगे, अपश्रव्य साउंड या इंफ्रासोनिक साउंड कहते हैं। ठीक है, तो बात समझ में आ गई आपको। तो इंफ्रासोनिक साउंड उत्पन्न करने वाले कुछ जानवर होते हैं, वो ही केवल इसको सुन पाते हैं, हम लोग इसे सुन नहीं पाते हैं। इसमें एक एग्जांपल और जोड़ दीजिए, डॉग या कुत्ते। कुत्ते भी होते हैं, डॉग, कुछ कुत्ते भी होते हैं जो इस तरीके की तरंगे सुन लेते हैं और इसीलिए देखा होगा कि कुत्तों में सुनने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, इसके बाद हम दूसरे तरंग पर आते हैं जो सबसे महत्वपूर्ण है, जिसको बोलते हैं हम अल्ट्रासोनिक साउंड। अल्ट्रासोनिक साउंड या पराश्रव्य तरंगे। अल्ट्रासोनिक साउंड, इसका सबसे ज़्यादा दैनिक जीवन में उपयोग है। इसकी रेंज कितनी होती है? इसकी रेंज होती है बीस हजार, बीस हजार हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। तो इसकी तीव्रता बहुत अधिक होती है। तो आप इसको एक एक करके यहाँ पर करते हैं। पहले आप इसको देखिए, इसके उपयोग क्या है। पिछली क्लास में हम लोगों ने बात किया था यहाँ पर कि ठीक है, तो अल्ट्रासोनिक जो वेव है, अल्ट्रासोनिक जो साउंड है, उसी में एक और आता है जिसे बोलते हैं अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड आपने नाम तो सबने सुना होगा, इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं? तो अल्ट्रासाउंड को एक्चुअली में हम क्या बोलते हैं? अल्ट्रासोनोग्राफी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अल्ट्रासोनोग्राफी। तो अल्ट्रासोनोग्राफी इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल किया जाता है, अल्ट्रासोनिक वेव्स का इस्तेमाल होता है और ये अल्ट्रासोनोग्राफी एक टेक्निक है जिसमें हम साउंड, सोनोग्राफी भी बोलते हैं इसको, साउंड का पता लगाते हैं और उसके भीतर होने वाले हलचल का पता लगाते हैं। जैसे सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट जो बात है, जैसे ये मान लीजिए, ये देखा होगा आपने, ये जो माताएँ होती हैं उनके गर्भ में जो बच्चा पल रहा होता है उसके बीच में देखो ये बच्चा है <laughs> और इसकी सेहत कैसी है, अंदर हलचल कैसी है, मूवमेंट कैसा है, यहाँ पर अल्ट्रासोनिक साउंड इसके अंदर भेजा जाता है और फिर यहाँ से क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा। रिफ्लेक्ट होने के बाद ये क्या होगा, यहाँ कंप्यूटर पर स्क्रीन पर इसको दिखाई पड़ेगा कि इसका हलचल या मूवमेंट कैसा है। तो इस तरीके से अल्ट्रासोनिक साउंड का इस्तेमाल अल्ट्रासोनोग्राफी या जिसके हम सामान्य भाषा में अल्ट्रासाउंड कहते हैं। साउंड तो साउंड पता करने के लिए होता है, अल्ट्रा इसलिए बोला गया है क्योंकि उसमें अल्ट्रा सोनिक वेव या अल्ट्रासोनिक तरंगों का इस्तेमाल होता है। तो गर्भ के अंदर बच्चे का मूवमेंट या उसकी ध्वनि या उसके साउंड का पता लगाने के लिए हम अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी या सामान्य भाषा में सोनोग्राफी कहते हैं। सोनो मतलब साउंड होता है, ठीक है, लेकिन ऐसे हम ज्यादातर क्या बोलते हैं इसको, इसको हम बोलते हैं अल्ट्रासाउंड ही बोलते हैं, ठीक है। सोनो मतलब होता है साउंड, ठीक है। तो पहला इस्तेमाल ये हो गया। दूसरा ये है कि अगर आपको बोन्स या हड्डी के अंदर कुछ होने वाली जो हलचल है तो वहां पर भी देखिए ये साउंड यहाँ से अल्ट्रासोनिक वेव्स निकलेंगे और इसके अंदर जाएंगे, रिफ्लेक्ट होकर यहाँ जाएगा और इसके पीछे जो कंप्यूटर लगा होगा वहां पर इसकी पूरी रीडिंग दिखा देगा। और फिर उसके बाद डॉक्टर क्या करते हैं, उसका प्रिंट ले लेंगे और बता देंगे कि आपके अंदर ये सब अंदर हो रहा है, ठीक है। तो मेडिकल फील्ड में ये इस्तेमाल होता है। <coughs> दूसरा आपने ये सुना होगा सोनार। हम लोगों ने उस दिन इसमें शॉर्ट वीडियो में देखा था कि सोनार क्या है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। तो सोनार में इस तरीके की तरंगे इस्तेमाल होती हैं। देखिए कैसे काम करता है ये। जैसे मान लो कोई अंदर सबमरीन है, अब ये क्या करेगा, अपने अंदर से रेडिएशन निकालेगा। ये रेडिएशन निकालेगा और निकालते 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 ये जो है ऐसी जगह पर जाएगा, किसी से टकरा जाएगा और टकराने के बाद फिर ये वापस जो है ध्वनि इसमें आएगी और यहीं से पहचान लेगा कि इसका डिस्टेंस क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी दूरी क्या है और दूरी के साथ लोकेशन सब कुछ बता देगा, उसका साइज भी बता देगा कि कितना बड़ा ऑब्जेक्ट है, क्योंकि जैसे ही टकराएगा वो फैल जाएगा वहां पर और उसी तरीके के वेव्स वहां पर ले जाएगा। और यहाँ जो स्क्रीन लगा होगा जो उसके अंदर आदमी बैठा होगा तुरंत पहचान लेगा कि ये ऑब्जेक्ट क्या है। <laughs> तो यहाँ पर भी अल्ट्रासाउंड सोनिक वेव या सोनार का इस्तेमाल कराते हैं। कुछ ये जो वेल है, ये आपको दिख रहा है, ये मछली नहीं है, वेल है। तो ये भी क्या करती है, अगर यहाँ पर छोटी मछलियां हैं तो छोटी मछलियां हैं तो छोटी मछलियों को खाना है तो ऐसा उसे कैसे पता चलेगा, अपने अंदर से वेव्स निकालेंगे, तरंगे निकालेंगे। और ये देख रहे हैं तरंगे निकल निकल करके जाएगी और देखेगा कि यहाँ मछलियां हैं, इसे टकराएगा और टकराने के बाद फिर वापस इसके पास आएगा, फिर ये भाग कर आएगा और फिर इनको क्या करेगा, पकड़ के खा जाएगा। तो इसके अंदर भी क्या है, अल्ट्रासोनो वेव्स या अल्ट्रासोनिक साउंड का इस्तेमाल मछलियां या व्हेल या समुद्र के भीतर रहने वाले जो जानवर हैं वो भी इसका इस्तेमाल करते हैं। दूसरा है, ये ऊपर आपको दिख रहा है चमगादड़ है। तो चमगादड़ रात में ही निकलता है, दिन में नहीं निकलता है। रात्रिचर प्राणी है, रात्रिचर प्राणी है। रात्रिचर प्राणी को क्या कहते हैं? नॉक्टर्नल। तो ऐसे जीव नॉक्टर्नल, ऐसे जीव जो रात में अपना भोजन की तलाश करते हैं उसको नॉक्टर्नल या रात्रिचर बोलते हैं। रात्रिचर। तो चमगादड़ एक रात्रिचर है, इसको दिखाई नहीं पड़ता है, तो कैसे अपना शिकार पकड़ता है, कैसे जो है वो जाता है यहाँ पर, इसको देखिए आप यहाँ पर, ये अपने अंदर से अल्ट्रासोनिक वेव्स पैदा करेगा। तो यहाँ से जब जाएगा तो देखो यहाँ पर ये कोई जानवर है, कोई छोटा कीट है, इसे टकराएगा, टकराने के बाद फिर इसके पास आएगा, इसको पता चल जाएगा, इसी तरफ जाएगा, इसे पकड़ के क्या करेगा, खा जाएगा, मार देगा ये। तो एक तो इसका इस्तेमाल है कि अपना शिकार पकड़ने में इस्तेमाल करता है। दूसरा ये है कि अपनी दिशा भी पता करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि उन्हें जाना किस तरफ है। तो अगर जाएगा, टकराएगा तो उसी तरफ जाएगा, फिर दूसरी तरफ जाएगा, क्योंकि उसके अंदर कौन सा साउंड पैदा होता है, अल्ट्रासोनिक वेव्स या अल्ट्रासोनिक साउंड। तो आपको पता चल गया इसमें बहुत सारे इसके उपयोग है हमारे दैनिक जीवन में। कोई शिप है, कोई सबमरीन है, उसकी स्पीड, उसकी चाल, उसकी स्थिति का पता लगाने के लिए अल्ट्रासोनिक वेव्स, व्हेल या मछली जो है समुद्र के भीतर किसी वस्तु को पता लगाने के लिए, चमगादड़ जो है उसको अपने शिकार को पता करने के लिए या अपने दिशा को पता करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये सब अल्ट्रासोनिक वेव्स या अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है। तो ये सब इसके जनरल उपयोग है। एक दो उपयोग हम और देखते हैं। एक दो उपयोग इसके ये हैं, देखिए यहाँ पर, जैसे मान लो एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर या कृषि में इसका इस्तेमाल कैसे होता है, ठीक है, क्योंकि इससे बहुत सारे जो है वेव्स निकलती है, उसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो कीट को मारने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। तो एक तरीके के ये इंसेक्टिसाइड या कीट को मारने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है एग्रीकल्चर में, पहला हो गया। दूसरा है सर्जरी में। सर्जरी में कैसे होता है, तो सर्जरी में कहते हैं ना कि बिना ब्लड का, बिना चीर फाड़ के कैसे ऑपरेशन किया जाता है। तो बिना चीर फाड़ के या बिना ब्लड के, तो यहाँ पर लिखेंगे विदाउट ब्लड या without bleeding. Without bleeding surgery कैसे होती है? <laughs> तो विदाउट ब्लीडिंग सर्जरी कैसे होती है, जैसे मान लो ये मान लो हमारा कोई अंग है, अब इस अंग में क्या होगा कि इसके अंदर मान लीजिए कोई स्टोन है या पत्थरे है, तो बाहर से क्या करते हैं, बाहर से इसके अंदर अल्ट्रासोनिक वेव्स इसके अंदर डाला जाएगा। अल्ट्रासोनिक वेव्स आएंगे और जो पत्थरे है या उसके जो बड़े-बड़े टुकड़े हैं इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाएगा और छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा। तो उसके बाद ये छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट करके कहाँ चला जाएगा, ब्लड में जाएगा। और ब्लड के बाद कहाँ जाएगा, किडनी में जाएगा। अब किडनी में क्या होगा, यूरिन के साथ या मूत्र के साथ ये क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से पथरी का ऑपरेशन भी बिना सर्जरी के, बिना ब्लीडिंग के इस तरीके के तरंगों का इस्तेमाल करके हम कर सकते हैं। तो चाहे किडनी में हो या पेशाब की थैली में हो, जैसे कहते हैं लेजर, लेजर से हो जाता है, बिना चीर फाड़ के जो ऑपरेशन होता है वो अल्ट्रासोनिक वेव्स या ultrasound पैदा करके यहाँ पर इसका इस्तेमाल। तो सर्जरी में बिना ब्लीडिंग के हम लोग कैसे ये सर्जरी करते हैं, तो उसमें अल्ट्रासोनिक वेव का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, दूसरा है दूसरा है बैक्टीरिया को मारने में। बैक्टीरिया को कैसे मारता है, तो बैक्टीरिया किलिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसकी बेधन क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, तो बैक्टीरिया किलिंग में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। आगे है स्टोन, स्टोन या पथरे को हटाने में, स्टोन या पथरे, पथरे को तोड़ने में, तोड़ने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो अब अगली बात यह है कि जो हैवी मशीन होती हैं, जिसके कल पुर्जे बहुत बारीक होते हैं और बहुत अंदर तक होते हैं, तो हैवी मशीनरी में, हैवी मशीन, हैवी मशीन के जो इंजन होते हैं, इंजन, उस इंजन के अंदर की क्लीनिंग कैसे करते हैं, क्लीनिंग उसकी सफाई कैसे करते हैं, ये बात आपको ध्यान देना है। क्योंकि जो भारी मशीन होती है उसके अंदर तो हाथ डाल के साफ नहीं करेंगे, तो हाथ डाल के साफ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मशीन के पार्ट्स क्या है, बहुत बड़े-बड़े हैं। तो वहाँ पर अल्ट्रासोनिक वेव्स का इस्तेमाल करते हैं और उसका प्रेशर इतना तेज होता है कि वो सब पूरा कार्बन जमा हुआ है, जितना ग्रीस लगा होता है या जो भी कुछ उसके अंदर गंदगी होती है उसको भी साफ करने में इसका इस्तेमाल करते हैं। तो आपने ये देखा बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं अल्ट्रासोनिक वेव्स के, तो आप इसे एक बार नोट कर लीजिए।
ठीक है, ये सब इसके क्या है, जनरल उपयोग हैं। तो अल्ट्रासोनिक वेव्स या अल्ट्रासोनिक साउंड का इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है? समुद्र की गहराई नापने में, कोई शिप है, कोई सबमरीन है या पनडुब्बी है, उसकी गहराई उसका पता लगाने के लिए, व्हेल, मछली, डॉल्फिन, ये सब जो है समुद्र के भीतर अपने शिकार का पता लगाने के लिए, चमगादड़ अपने शिकार का पता लगाने के लिए, या हैवी मशीन इंजन है उसके इंजन की सफाई करने में, स्टोन या पथरी को तोड़ने में, बैक्टीरिया मारने में, या बिना ब्लड के, बिना काटे फिटे, बिना चीरा लगाए हुए सर्जरी करने में, एग्रीकल्चर में कीट पतंगों को मारने में, इस तरीके से इसके बहुत सारे उपयोग हैं। बाकी आपने अल्ट्रासाउंड तो देख ही लिया कि अल्ट्रासाउंड में जो गर्भ में बच्चा पल रहा है, भ्रूण का जांच करने में अल्ट्रासोनिक वेव या अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल किया जाता है। तो अल्ट्रासाउंड और अल्ट्रासोनिक वेव को थोड़ा इसे समझना है, इसमें क्या डिफरेंस है, थोड़ा आपको कंफ्यूजन <clears throat> इसमें कैसे रहेगा, नहीं तो आपको, ठीक है। तो ये हमारे जनरल इसके उपयोग हो गए, ऑडिबल वेव, इंफ्रासोनिक वेव और अल्ट्रासोनिक वेव। ये तीनों वेव किस रेंज में आती हैं? ये ऑडिबल वाला बीस हर्ट्ज से बीस हजार के रेंज में आता है, इंफ्रासोनिक जो है बीस से कम आता है, बीस हर्ट्ज से कम आता है, अल्ट्रासोनिक जो होता है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आता है। तो तीन रेंज हो गए। ये तीनों रेंज को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए माध्यम की जरूरत पड़ती है, इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, ऑडिबल या मैकेनिकल वेव या यांत्रिक तरंगे कहते हैं। इसके बाद हम दूसरी तरंगों पर आने वाले हैं जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या विद्युत चुंबकीय तरंगे। विद्युत चुंबकीय तरंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ऐसी वेव्स होती हैं जो अपने एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए उनको माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मतलब सॉलिड, लिक्विड, गैस या किसी भी एनवायरनमेंट या किसी भी एटमॉस्फेयर, वायुमंडल की जरूरत बिल्कुल नहीं होती है। तो ऐसी तरंगों को विद्युत चुंबकीय तरंगे कहते हैं। इसको हम आगे देखने वाले हैं और इनके नाम क्या-क्या है, इनके एप्लीकेशन क्या-क्या है, इसको भी हम इसमें डिटेल में देखेंगे। ठीक है, तो देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स या विद्युत चुंबकीय तरंगे कौन से होते हैं, इनके नाम क्या-क्या है। तो यहाँ पर ये, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या विद्युत चुंबकीय तरंगे कितनी होती हैं और ये काम कैसे करते हैं, हमारे दैनिक जीवन में इसका उपयोग क्या है, इसको अब हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए, तो इनके नाम क्या-क्या है। तो पहला नाम है गामा रेज, जिसको बोलते हैं गामा रेडिएशन। फिर दूसरा है एक्स रेज, फिर उसके बाद आता है आपका विजिबल आता है। विजिबल में भी जो है आपके बहुत सारे, जैसे अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट के बाद I R infrared बोलते हैं, इंफ्रारेड के बाद आपका माइक्रोवेव या सूक्ष्म तरंगे बोलते हैं।
सूक्ष्म तरंगे बोलते हैं। और सबसे लास्ट में क्या आता है आपका? रेडियो वेव आता है। रेडियो वेव रेडियो वेव है जिसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? टीवी प्रसारण में, ए एफएम में, या जो आपके रेडियो चलाए जाते हैं उसको में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये तो फिगर से आपको कुछ कम समझ में आ रहा होगा, मैं आपको एक एक लिख करके आपको बताता हूँ कि इसमें देखें आप, अब इसमें देखें आप, ये ऊपर लिखा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या रेडिएशन स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम का मतलब होता है उसका जो रेंज होता है, जितने एरिया में वो ट्रेवल करता है वही उसका स्पेक्ट्रम होता है। जैसे मान लो अगर हमने इसको ऐसे ऐसे बना दिया हमने, तो ये एरिया इतना है तो इसका स्पेक्ट्रम इतना है। फिर अगर ये कोई दूसरी रेडिएशन है जिसका एरिया या वेवलेंथ ज़्यादा है तो इसको बोलते हैं कि इसका स्पेक्ट्रम ज़्यादा है। तो स्पेक्ट्रम का मतलब ऐसे कुछ बहुत कठिन शब्द नहीं है, बहुत आसान है ये। तो यहाँ लिखा है फ्रिक्वेंसी, ऊपर लिखा है, यहाँ लिखा है वेवलेंथ। तो दो बातों को आपको ध्यान से समझना है। <coughs> फ्रिक्वेंसी का वेवलेंथ से कैसा संबंध होता है ये भी देखना है, क्योंकि जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी, जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी उसका वेवलेंथ क्या होगा, कम होगा, और जिसका वेवलेंथ कम होगा उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी, ज़्यादा होगी। फ्रिक्वेंसी का वेवलेंथ से उल्टा संबंध होता है। कैसा संबंध होता है? उल्टा मतलब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे मान लो कोई वेव है, कोई तरंग है, अगर वो ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करती है, ज्यादा दूर से अगर चलती है, तो उसका जो फ्रिक्वेंसी है, जो घूमने का, जो कंपन करने का नेचर है, वो क्या होगा, कम होगा। तो वेव लेंथ का, तरंग दैर्ध्य का आवृत्ति से कैसा रिलेशन होता है, इन्वर्सली या उल्टा संबंध होता है। इस बात को पहले आप नोट कर लीजिए। वेव लेंथ, वेव लेंथ को किससे दिखाते हैं, लैम्डा से दिखाते हैं। वेव लेंथ का फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी एन मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, या आवृत्ति से कैसा रिलेशन है, कैसा रिलेशन है, तो उल्टा रिलेशन है या इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ठीक, इस बात को हमेशा याद रखना। जिस तरंग का, जिस वेव का, तो जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है ज्यादा होती है उसका वेवलेंथ कम होता है, जिसका वेवलेंथ ज्यादा होता है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है, कम। तो आप इसको देखो, लैम्डा को जो है आप ऐसे लिख सकते हो, ये लैम्डा है, वेवलेंथ है, तरंग दैर्ध्य है, और ये जो एन है ये है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मतलब आवृत्ति। तो देखो ध्यान से आप इसको, आप, आप इसको देखोगे तो हो सकता है थोड़ा कंफ्यूजन होगा। मैं इसको एक अलग टेबल पर आपको लिख करके एक से एक दो बातें आपको यहाँ पर समझा देता हूँ, ताकि आपको इसे पता चल जाए कि <coughs> फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का कैसा रिलेशन होता है। ठीक है, तो मैं आपके सामने सारी वेव को लिख दे रहा हूं और आप उसको इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दूंगा, आप उसको हमेशा उसको अपनी कॉपी में लिखेंगे, आपको एकदम समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आप लिखे, सबसे पहले हम लिखेंगे रेडियो वेव, रेडियो वेव या रेडियो तरंगे। ठीक, फिर उसके बाद लिखेंगे माइक्रोवेव, माइक्रोवेव या सूक्ष्म तरंगे, इसको बोलते हैं सूक्ष्म तरंगे। आप भी इसी के साथ में लिखते चलिए, ये है रेडियो तरंगे, रेडियो तरंगे। अब फिर उसके बाद आता है आईआर, या इसको बोलते हैं infrared, infrared radiation, infrared radiation या इसको बोलते हैं अवरक्त, अवरक्त विकिरण बोलते हैं या अवरक्त तरंग बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा विजिबल आता है या दृश्य प्रकाश आता है, दृश्य प्रकाश या विजिबल, विजिबल या इसको बोलते हैं दृश्य रेंज, दृश्य रेंज बोलते हैं इसको। और दृश्य रेंज में आपने विबग्योर पढ़ा है, तो विबग्योर में कई तरीके की रेंज होती है, जैसे अल्ट्रावायलेट, सबसे लास्ट में आर होता है, रेड होता है, सबसे शुरू में आपका विबग्योर होता है। तो उसको हम उल्टा कर दें अगर तरंग दैर्ध्य के सेंस में, तो जैसे ये लिखा है विबग्योर, विबग्योर, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर इसको उल्टा पलट के लिखना है। <laughs> पहले आर लिखना है, आर, फिर क्या लिखोगे, ओ लिखोगे, फिर वाई लिखोगे, फिर जे लिखोगे, फिर ब्लू लिखोगे, फिर इंडिगो। इंडिगो जानते हैं कौन सा कलर होता है? इंडिगो जामुनी कलर होता है। कौन सा कलर? आई का मतलब हो गया इंडिगो। और फिर उसके बाद क्या आ जाता है, वी आ जाएगा। वी मतलब वायलेट, जिसको हम यूवी भी बोलते हैं, अल्ट्रावायलेट या पराबैंगनी, पराबैंगनी। तो अब आप इसमें देखेंगे यूवी लाइट भी तीन तरीके के होते हैं, यूवी ए, यूवी बी, यूवी सी। ठीक है, क्योंकि इनकी वेवलेंथ होती है और वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य के बेस में, तो यूवी ए, यूवी बी और यूवी सी होती है। अब इसको अभी हम आगे देखेंगे, पहले हम पूरा इसका लिख लेते हैं, क्लासिफिकेशन कर लेते हैं। तो वायलेट या अल्ट्रा वायलेट के बाद फिर किसका नंबर आता है? फिर आता है आपका एक्सरे आता है, एक्सरे आता है। एक्सरे के बाद फिर क्या आएगा? गामा रे आएगा, या गामा विकिरण लिखते हैं इसको, गामा विकिरण।
ठीक है। तो इतनी तरीके के रेडिएशन है जो विद्युत चुम्बकीय तरंगे हैं, या इसको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए किसी माध्यम या उसकी जरूरत नहीं पड़ती। अब देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इसको आपको देखना है यहाँ पर कि कई चीजें, जैसे हम अगर यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, बाएँ से दाएँ जाने पर, लेफ्ट टू राइट जाने पर, left to right, left to right जाने पर, बाएँ से दाएँ जाने पर, दाएँ जाने पर यहाँ पर इसकी फ्रीक्वेंसी है या आवृत्ति बढ़ेगी, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। फ्रीक्वेंसी अभी मैं आपको डायग्राम में भी दिखाऊँगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है, तो फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगी तो एक चीज क्या हो जाएगी, वेवलेंथ क्या हो जाएगा इसका, घट जाएगा। फिर लेफ्ट टू राइट जाने पर, जाने पर, लेफ्ट टू राइट जाने पर, लेफ्ट टू राइट जाने पर इसका वेवलेंथ क्या हो जाएगा, वेवलेंथ, वेवलेंथ क्या होगा, उसी का उल्टा होगा। वेवलेंथ क्या हो रहा है, घट रहा है, घट रहा है, इसका मतलब वेवलेंथ डिक्रीज कर रहा है। तो देखो एक चीज यहाँ इंक्रीज कर रहा है और एक तरफ क्या हो रहा है, ये एक चीज बढ़ रहा है यहाँ पर। तो देखें यहाँ पर फ्रीक्वेंसी क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पर इंक्रीज कर रहा है, बढ़ रहा है, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर रहा है, लेकिन वेवलेंथ क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है। तो इसका उल्टा रिलेशन हुआ कि नहीं हुआ, बाएँ से दाएँ जाने पर वेवलेंथ इसका क्या हो रहा है, कम हो रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या है, पहले वाले में इसका फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है, तो एक चीज बढ़ेगा दूसरा चीज क्या होगा, घटेगा। तो एक चीज बढ़ता है दूसरा घटता है, तो उसी को इन्वर्सली प्रोपोर्शनल या उल्टा रिलेशन बोलते हैं, ठीक है। अब देखो एक चीज आप यहाँ ध्यान रखो कि वेवलेंथ का, वेवलेंथ का फ्रीक्वेंसी से उल्टा रिलेशन होता है, लेकिन फ्रीक्वेंसी का पेनिट्रेशन पावर से कैसा रिलेशन होता है, पेनिट्रेशन पावर का मतलब होता है बेधन क्षमता, बेधन क्षमता का मतलब इसमें खतरनाक सबसे कौन होगी। अब हमने आपको इतनी सारी रेडिएशन बता दिए हैं, आप इसमें बताना है कि सबसे ज्यादा खतरनाक कौन होगी। तो आपका जवाब होगा कि गामा रेडिएशन या गामा विकिरण सबसे खतरनाक होगी। बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि इसकी फ्रिक्वेंसी क्या है, सबसे ज्यादा है यहाँ लास्ट में, तो फ्रिक्वेंसी क्या है, सबसे ज्यादा है। तो जिसकी फ्रिक्वेंसी ज्यादा होती है उसकी पेनिट्रेशन पावर या होल करने या छेद करने की टेंडेंसी भी क्या होती है, ज्यादा होती है। यहाँ पर नोट करिए इसे, फ्रिक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का, फ्रीक्वेंसी का वेवलेंथ पेनेट्रेशन पावर से कैसा संबंध होता है? फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मतलब आवृत्ति का सीधा संबंध होता है। सीधा संबंध मतलब अगर ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? देखो, पेनेट्रेशन पावर, फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं हम एन से लिखते हैं। एन का सीधा संबंध किससे है? Penetration, penetration, penetration power. Penetration power को बोलते हैं बेधन क्षमता। इसका मतलब अगर किसी वस्तु पर इसको डाला जाएगा तो उसमें छेद कर जाए, घुस जाए अंदर, तो वो हो गया कि बेधन क्षमता। तो आप बताइए फ्रीक्वेंसी का बेधन क्षमता से कैसा संबंध है? तो बोलेंगे सीधा संबंध है। ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा। अब आप बताइए सबसे ज्यादा बेधन इसमें फ्रीक्वेंसी किसकी है? गामा रेडिएशन की। और गामा रेडिएशन की अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो उसकी भेदन क्षमता भी क्या होगी? सबसे ज्यादा होगी। अच्छा, फ्रीक्वेंसी इसमें सबसे कम किसकी है इतनी सारी तरंगों में? तो सबसे कम तरंग किसकी है? तो सबसे कम वेवलेंथ किसकी है? तो गामा की है। सबसे ज्यादा वेवलेंथ किसका है? रेडियो वेव का। तो रेडियो वेव का अगर फ्रीक्वेंसी सबसे कम है तो उसकी जो है भेदन क्षमता भी सबसे कम होगी। तो ध्यान देना इस बात को। तो इस तरीके से इसके कई सारे पॉइंट क्या होंगे यहाँ पर बनेंगे। तो लेफ्ट टू राइट जाने पर, बाएं से दाएं जाने पर, बाएं से दाएं जाने पर पेनेट्रेशन, पेनेट्रेशन का मतलब होता है भेदन क्षमता, पेनेट्रेशन पावर, पेनेट्रेशन पावर क्या होगा? बढ़ेगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा? बढ़ेगा, इंक्रीज करेगा। क्यों? क्योंकि यहां पर फ्रीक्वेंसी भी इंक्रीज कर रहा है तो पेनेट्रेशन पावर भी क्या होगा? इंक्रीज होगा। इसका मतलब इसका सीधा संबंध है। ठीक है, तो तीन बातें हमने नोट कर लिया कि तीन बातों का इनकी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी और पेनेट्रेशन पावर का एक दूसरे से कैसा संबंध या रिलेशन होता है। एक हम चौथा लिखने जा रहे हैं इसमें कि स्कैटरिंग का वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी से क्या असर पड़ता है। स्कैटरिंग का मतलब ये होता है कि अगर किसी वेव या किसी तरंग को जैसे अगर हमने कहीं पर डाला, अगर वो जा करके तुरंत फैल गया तो बहुत दूर तक नहीं जा पाएगा। इसका मतलब उसकी स्कैटरिंग क्या हो गई? ज्यादा हो गई। जैसे मान लो हमारे पास कोई टॉर्च है, अगर उस टॉर्च को अगर हम यहाँ पर लाइट कहीं पर डालते हैं, अगर ऐसे, अगर वो बहुत दूर जा करके किसी वस्तु से टकराती है तो बोलेंगे इसकी स्कैटरिंग या इसका प्रकीर्णन या इसका फैलाव क्या है? कम है, बहुत दूर तक जा रहा है, तो इसका मतलब उसकी वेवलेंथ क्या है? ज्यादा है, उसकी फ्रिक्वेंसी क्या है? कम है। लेकिन अगर कोई तरंग है, कोई वेव है, कुछ दूर गया और वहीं जाके फैल गया तो उसका स्कैटरिंग या फैलाव क्या है? ज्यादा है, दूर तक नहीं जाएगा, तो उसकी पेनेट्रेटिंग पावर भी क्या होगी? कम हो जाएगी, भेदन क्षमता कम हो जाएगी। तो आप यहाँ पर देखें, प्रकीर्णन या स्कैटरिंग, प्रकीर्णन या स्कैटरिंग को हम इस सेंस में नोट करते हैं कि यहाँ पर नोट करेंगे लेफ्ट टू राइट जाने पर, जो चौथी बात होगा, लेफ्ट टू राइट जाने पर इसका स्कैटरिंग क्या होगा, स्कैटरिंग बढ़ जाएगा। स्कैटरिंग क्या होगा, स्कैटरिंग मतलब प्रकीर्णन, स्कैटरिंग क्या होगा, बढ़ जाएगा। बढ़ जाएगा मतलब इंक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब फ्रिक्वेंसी का, फ्रिक्वेंसी का पेनेट्रेशन स्कैटरिंग पावर से कैसा रिलेशन होता है, सीधा संबंध होता है। स्कैटरिंग मतलब प्रकीर्णन। तो आप ये बताइए, लाल रंग का खतरे का निशान क्यों बनाया जाता है? आप एक सवाल का जवाब देंगे कि लाल रंग का खतरे का निशान क्यों बनाया जाता है? कारण यह है कि जो ये लाल रंग होता है वो विजुअल रेंज में आता है। विजुअल रेंज वो होता है जिसकी हम, जिसको हमारी आंखें देख पाती हैं। अगर उससे ज़्यादा उसकी वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य हो गई तो हमारी आंख उसको नहीं देख पाएगी, उससे कम हो जाएगा तो भी नहीं देख पाएंगे। जैसे अगर हमारे आसपास एक्सरे हो, गामा रेज हो, हमारे सामने से निकल जाएगी तो हमें दिखाई नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर हमारे सामने से लाल, हरा, नीला, पीला अगर निकल जाएगा तो हमको दिखाई पड़ेगा, क्योंकि हमारी आंख की क्षमता इस रेंज में देखने की होती है। अब हमारे सामने से अगर रेडियो वेव निकल जाए, माइक्रोवेव निकल जाए या आईआर इंफ्रारेड रेडिएशन निकल जाए तो भी हमको दिखाई नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारे आंख की क्षमता भी इससे बाहर है। तो आप ध्यान देना है कि रेडियो वेव, माइक्रोवेव, आईआर इन तीनों को भी हमारी आंख नहीं देख पाती है, क्योंकि हमारा आंख जो है इस रेंज में नहीं आता है। इधर एक्सरे और गामा रेज को भी हमारी आंखें नहीं देख पाती हैं। देख किसको पाती हैं? सिर्फ विबग्योर को ही देख पाती हैं। विबग्योर या इसको बोलते हैं विजिबल रेंज बोलते हैं या दृश्य प्रकाश। तो इस रेंज में ही जो आएगा उसी को हमारी आंख देख पाते हैं। इसीलिए हम लोग लाल, हरा, नीला, पीला, जामुनी, इंडिगो, वायलेट इन्हीं कलर को देख पाते हैं। इसके अलावा किसी भी तरंग को हमारी आंख नहीं देख पाती है। ठीक है, तो अब हम लोग जो है ना इन तरंगों का उपयोग पढ़ते हैं कि इन तरंगों का हमारे दैनिक जीवन में क्या इस्तेमाल होता है। तो आपको बात समझ में आ गई, चार बातें समझ में आ गई कि बाएं से दाएं जाने पर फ्रिक्वेंसी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जिसका फ्रिक्वेंसी बढ़ता है उसका वेवलेंथ क्या होता है, कम हो जाता है। तो फ्रिक्वेंसी का वेवलेंथ या तरंग दैर्ध्य से कैसा संबंध होता है, उल्टा संबंध होता है। दूसरी बात थी कि अगर बाएं से दाएं जा रहे हैं, यहाँ पर जो रेंज हमारे यहाँ बनी है, जो वेव्स बनी है, तो वहाँ वेवलेंथ कम होगा। तीसरा यह है कि इसकी पेनेट्रेटिंग पावर या भेदन क्षमता क्या होगा, बाएं से दाएं जाने पर वो बढ़ेगा, क्योंकि जिसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है उसकी बेधन क्षमता या छेद करने, होल करने की कैपेसिटी क्षमता ज़्यादा होती है। अब बात करते हैं स्कैटरिंग या प्रकीर्णन की। प्रकीर्णन हम बात कर चुके हैं क्या होता है, तो बाएं से दाएं जाने पे स्कैटरिंग क्या होता है, स्कैटरिंग जो है बढ़ जाएगा। तो सबसे ज्यादा स्कैटरिंग इन तरंगों में किसका होता है, तो बोलेंगे गामा का होता है। सबसे कम स्कैटरिंग किसका होता है, तो बोलेंगे रेडियो वेव का होता है या तरंग, रेडियो तरंगों का होता है। तो अब हम इन तरंगों में सबके क्या करेंगे, हमारे दैनिक जीवन में जो उपयोग है उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो हम एक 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 करके देखते हैं और हमारे लाइफ में इसका क्या इस्तेमाल होता है उस पर चलने वाले, ठीक है। तो एक बार जो है, एक बार इस तरंग को देखें आप, यहाँ पर के यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी लिखा हुआ है, इसका मतलब हो गया है ten to power twenty four. Ten to power twenty four का मतलब हो गया कि एक सेकेंड में, एक सेकेंड में आपको पता है फ्रीक्वेंसी क्या होती है, एक सेकेंड में मतलब चौबीस जीरो लगेंगे। अगर चौबीस जीरो को आप समझ सकते हैं कि कितना होगा, चौबीस जीरो लगा दीजिए तो मतलब जैसे इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब खरब ऐसे होता है। तो एक सेकंड में इतनी बार ये कंपन करता है, तो एक सेकंड में दस की पावर चौबीस मतलब जितना भी होगा ये उतनी उतनी बार ये कंपन करता है, मतलब उतना वाइब्रेशन होता है उसके अंदर, इसलिए इसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है। तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, गामा रेस की। तो आप इस रेंज को देख लो और आप इसके बाद इसको देखो, तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, गामा रेस की। फिर उसके बाद किसकी है, एक्स रेज के। फिर उसके बाद अल्ट्रावायलेट का नंबर आता है। अल्ट्रावायलेट में अभी हम U B A U B C देखेंगे, ठीक है। उसके बाद विजुअल रेंज आता है, विजुअल रेंज। उसके बाद यहाँ आता है दस की घात बारह। फिर माइक्रोवेव में आपका आ जाएगा, इसमें ये टेन हो जाएगा, फिर ये आपका टेन टू पावर सिक्स या इस रेंज से इस रेंज के बीच में होता है, आप ये देख सकते हो उसमें। और ten to power nine to ten to power twelve के बीच में I R, और ये लगभग जो है आपका इसके रेंज में आता है। तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, गामा की। उसके बाद फ्रीक्वेंसी किसकी है, एक्सरे की। अब उसी का उल्टा आप देख लो यहाँ वेवलेंथ का।
वेवलेंथ में देखें यहाँ ten to power nine, ten to power six, ten to power three, ten to power zero, ten to power minus three, ten to power minus six, ten to power minus nine, ten to power minus twelve, ten to power minus fifteen. ये जो माइनस फिफ्टीन है ये है सब मीटर में। किसमें लिखे हैं? मीटर में। इसका मतलब जितना माइनस होगा उतने वो संख्या क्या होगी? कम होगी। ऊपर देख लो जितना यहाँ प्लस में है उतने वो क्या होगी? संख्या ज्यादा होगी। इसका मतलब वेवलेंथ सबसे कम किसकी है? यहाँ फ्रिक्वेंसी सबसे ज्यादा किसकी है? गामा की। उसी का उल्टा क्यों है आपका जो वेवलेंथ है वो क्या है? सबसे कम किसका है? गामा का। तो सबसे गामा का है, इसलिए इसकी पेनिट्रेशन पावर क्या है? सबसे ज्यादा है, क्योंकि उसकी फ्रिक्वेंसी सबसे ज्यादा है। तो फ्रिक्वेंसी ज्यादा होगी, वेवलेंथ कम होगा, तो उसकी पेनिट्रेशन पावर या भेदन करने की क्षमता सबसे ज्यादा होगी। तो इस फिगर से आपको देख, यहाँ लिखा है डिक्रीजिंग वेवलेंथ। यहाँ वेवलेंथ क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है, मतलब जो तरंग दैर्ध्य है वो डिक्रीज कर रहा है, इंक्रीजिंग फ्रिक्वेंसी, और फ्रिक्वेंसी क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। आप इस फिगर से देखिए, यहाँ पर देखो, यहाँ पर कि ये फ्रिक्वेंसी, ये है वेवलेंथ। देखो यहाँ एक दो, ऐसा कितना दूर दूर ये दिख रहा है आपको, लेकिन जैसे जैसे इधर आते हैं ये रेंज जो है, डिस्टेंस क्या होता है, थोड़ा सा कम होता जाता है। इसका मतलब इनकी फ्रिक्वेंसी बढ़ रही है और वेवलेंथ क्या हो रहा है? कम हो रहा है। चूंकि वेवलेंथ हमने पढ़ा है, एक श्रृंग और एक गर्त के बीच की दूरी को, एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं, वेवलेंथ कहते हैं। यहाँ वेवलेंथ देखो कम हो रहा है, लेकिन फ्रिक्वेंसी क्या हो रही है? लगातार बढ़ते। और सबसे लास्ट में देखिए यहाँ पर वेवलेंथ बिल्कुल कम है, लेकिन फ्रिक्वेंसी क्या है? बहुत ज्यादा है। तो ये आज डायग्राम देखने से आपको ये समझ में आ रहा होगा कि ये सबसे खतरनाक कौन वाला हिस्सा होगा, सबसे ज्यादा खतरनाक कौन वाला होगा। तो सबसे ज्यादा खतरनाक ये वाले हिस्से होंगे, क्योंकि इसकी फ्रिक्वेंसी क्या है? सबसे ज्यादा है। लेकिन जैसे जैसे इधर आते हैं इसकी फ्रिक्वेंसी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। इसलिए इसकी भेदन क्षमता या हमारे शरीर को जो नुकसान पहुंचाते हैं उसकी क्षमता क्या होती है? कम होती जाती है। तो आप ये देख लीजिए, अगर आपको याद हो जाए तो आप याद कर लेना, नहीं तो वो टेबल आप देख लेंगे तो उससे आप पता लगा सकते हैं कि किस, कौन सबसे ज़्यादा खतरनाक है। तो इसमें हम एक सवाल आपसे पूछते हैं कि which one is most dangerous, सबसे ज़्यादा खतरनाक कौन है? Which one is most dangerous, सबसे ज्यादा खतरनाक कौन है? तो ऑप्शन हम आपको दे रहे हैं, यहाँ है रेडियो वेव, रेडियो वेव या रेडियो तरंगे, दूसरा है माइक्रोवेव, माइक्रोवेव या सूक्ष्म तरंगे, सूक्ष्म तरंगे, और तीसरा है रेड, लाल, लाल रंग सबसे खतरनाक है, और चौथा है <coughs> नीला रंग। सबसे ज्यादा खतरनाक कौन है? Blue colour. चार ऑप्शन है हमारे पास, which one is most dangerous. तो आप इसको देख लीजिए, जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी वो कम खतरनाक होगी, जिसकी वेवलेंथ कम होगी वो ज्यादा खतरनाक होगी, क्योंकि उसकी फ्रिक्वेंसी सबसे ज्यादा होगी। तो आप इनमें देखिए सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी जो है किसकी होती है? नीले रंग की होती है फ्रिक्वेंसी, तो फ्रिक्वेंसी है तो सबसे ज्यादा खतरनाक ये होती है। इसी में एक और ऑप्शन बना देते हैं, ए है हमारा रेडियो वेव, रेडियो तरंगे या रेडियो वेव, बी है माइक्रोवेव या सूक्ष्म तरंगे, माइक्रोवेव, और सी है एक्सरे, एक्सरे है, और डी है गामा रेज, गामा रे या गामा विकिरण, गामा विकिरण। तो किसकी वेधन क्षमता है सबसे ज्यादा खतरनाक कौन है? तो जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी वो सबसे ज्यादा खतरनाक होगा। तो किसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है? तो गामा की सबसे ज्यादा है, तो गामा इसमें सबसे क्या होगा? सबसे ज्यादा खतरनाक हो जाएगी। और इसी में एक सवाल और बना लीजिए, which one is, which one is least dangerous, least dangerous सबसे कम खतरनाक कौन है? लीस्ट डेंजरस सबसे कम खतरनाक कौन है? तो जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी वो सबसे कम खतरनाक होगी। तो इसमें भी सही जवाब हमारा क्या होगा? रेडियो वेव। यहां पर हो जाएगा रेडियो वेव सबसे कम खतरनाक है। ठीक, तो सबसे कम खतरनाक कौन है? रेडियो तरंग। ठीक है, तो अब हम जो है आपको समझ में आ गया कि कौन, सवाल इसी तरीके के आते हैं, कौन सबसे ज्यादा खतरनाक है, कौन सबसे कम खतरनाक है। क्योंकि हमारे दैनिक जीवन में इन्हीं रेडिएशन या इन्हीं विकिरण के बारे में सवाल पूछे जाते हैं। तो, तो एक बार इसको देखें आप, आप इन तरंगों के हम उपयोग पढ़ने, ठीक है। तो गामा किरण का हमारे जीवन में क्या उपयोग है, क्या क्या काम करता है गामा रेडिएशन। तो पहला देखिए application of gamma ray, gamma विकिरण का उपयोग क्या है। तो पहला use in radiographic techniques, it is shooting inside an object the captured were recorded in the X-ray.
तो मतलब रेडियोग्राफी में इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि इसकी वेधन क्षमता क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है। Use in the medicine namely CT scanner, computer tomography. जो सिटी स्कैन होता है, सिटी स्कैन, तो सिटी स्कैन में पूछता है ना कि सिटी स्कैन में कौन सी तरंगे इस्तेमाल की जाती हैं। सिटी स्कैन सीधा सीधा सवाल आता है, तो इसका सिटी स्कैन का फुल फॉर्म क्या है? कंप्यूटराइज्ड या कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैनर। तो सिटी स्कैन में किसका इस्तेमाल होता है? Gamma radiation. Use to cure cancer with gamma knife surgery. Gamma knife का मतलब होता है गामा का चाकू। तो चाकू मतलब यही जैसे हम सब्जी काटने वाला होता है, ऐसा नहीं होता है। ये इसकी जो है ना बहुत सारे इस तरीके के रेडिएशंस होती हैं और उसकी भेदन करने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, बहुत पतला होता है। अब जैसे मान लो यहाँ <clears throat> कोई ट्यूमर होगा, कोई गांठ होगी, अब गांठ पर क्या है, लगातार इसको हम क्या करेंगे, डालेंगे गामा रेडिएशन को, तो ये गामा रेडिएशन क्या करेगा, इसको छोटे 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 टुकड़ों में क्या कर देगा, तोड़ देगा, काट देगा, खत्म कर देगा। इसलिए कह रहे हैं कि कैंसर के इलाज में, कैंसर के इलाज में किसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बहुत कम समय के लिए इसको शरीर में प्रवाह भेजा जाता है, क्योंकि इससे जो है आने वाले समय के लिए और कैंसर पैदा भी हो सकता है, क्योंकि ये डीएनए को मार देता है। जो हमारे बॉडी में डीएनए है, डीएनए को भी ये क्या कर देता है, लंबे समय तक अगर भेजेंगे तो मार देगा। इसलिए कुछ सेकंड के लिए इसको उस ट्यूमर पर डालते हैं और ट्यूमर को खत्म कर देता है। तो कैंसर के इलाज में भी किसका इस्तेमाल होता है, gamma radiation. Used in sterilization process for biological tissue products. Sterilization का मतलब होता है बैक्टीरिया फ्री करना, बैक्टीरिया फ्री करना। इसका मतलब आपको लगता है कि कहीं पर बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा है, तो जो बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा होंगे मान लीजिए यहाँ पर, और यहाँ जैसे ही गामा रेडिएशन का इस्तेमाल करेंगे, ये गामा रेडिएशन क्या करेगा, गामा रेडिएशन सारे बैक्टीरिया को क्या करेगा, खत्म कर देगा, मार देगा, स्टरलाइज कर देगा। तो बैक्टीरिया को मारने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। Used to process plant breeding with mutation techniques in botany. ये जो है ना, जो बॉटनी होती है, मतलब प्लांट में, पौधों में प्लांट ब्रीडिंग मतलब एक से नई जातियां पैदा करने में, न्यू स्पीसीज, नई नई जातियां पैदा करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। Used as a nuclear weapons. Nuclear weapons का मतलब होता है जैसे हम लोग हथियार इस्तेमाल करते हैं, गोली बारूद धुआं होता है, तो यहाँ पर धुआं नहीं होगा।
यहाँ पर सिर्फ लेजर लाइट होगी और लेजर लाइट जो है जहां पर जिसके ऊपर डालेंगे वो उसको क्या करेगा, मार देगा ये। तो इसे न्यूक्लियर वेपन्स या नाभिकीय हथियार, नाभिकीय हथियार बनाने में भी इसका इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो इसमें धुआं या आवाज नहीं होती है, सिर्फ रेडिएशन होती है। अब वो रेडिएशन किसकी होती है, गामा रेडिएशन होती है। Use to create a sterile insect. Sterile insect का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो हमारे पास मेल मॉस्क्यूटो है, मेल है मॉस्क्यूटो मच्छर, और दूसरा क्या है, फीमेल है। हम ये चाह रहे हैं कि ये मेल और फीमेल जो है आपस में ना मिले, तो क्या करेंगे, इसके ऊपर गामा रेडिएशन डाल देंगे। तो गामा रेडिएशन डालेंगे, मरेगा तो नहीं है, क्योंकि इनको मार देंगे तो क्या होगा, ये खत्म हो जाएंगे तो भी दिक्कत है। तो मारने के बाद क्या होगा कि इसके अंदर जो स्पर्म पैदा होगा वो स्पर्म बनना बंद हो जाएगा। तो स्पर्म बनना बंद हो जाएगा तो एक तरीके के ये नपुंसक कीट पैदा करने में भी इसका इस्तेमाल होता है। मतलब आगे ये मच्छर पैदा ही नहीं कर पाएंगे, तो धीरे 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 मच्छर का संख्या क्या होगा, कंट्रोल हो जाएगा। पूरी तरीके से तो नहीं मारा जा सकता है, लेकिन संख्या क्या होगी, थोड़ा सा कंट्रोल हो जाएगी। ठीक है, आगे है use to kill bacteria and viruses in crop and foods. फसल में बहुत सारे बैक्टीरिया लग जाते हैं, बीमारी लग जाती है, बहुत सारे वायरस की वजह से पूरी फसल खरबा-, बर्बाद हो जाती है। तो इसलिए फसल को बर्बाद होने से बचने के लिए, बचाने के लिए हम लोग गामा रेडिएशन का इस्तेमाल करते हैं। और कभी-कभी मीट की पैकिंग, जैसे मान लो ये पैकेट्स है, इसके अंदर मीट रखा है, मांस रखा है, तो इसमें भी बहुत सारा पानी होता है, मसा वो बैक्टीरिया होते हैं, तो बाहर से इसके अंदर मा-, रेडियो या गामा रेडिएशन डालेंगे तो ये पानी को क्या करेगा, ख़त्म कर देगा और सारे बैक्टीरिया भी मार देंगे। तो मीट पैकिंग में, मसाला पैकिंग में बैक्टीरिया को, वायरस को या जितने भी फंगस होते हैं उसको मारने के लिए इस्तेमाल। तो हमारे लिए जितना ये लाभदायक है उतना नुकसानदायक भी है, तो दोनों पहलू हैं। तो जहां हमें जिस तरीके से इस्तेमाल करना होता है उस तरीके से इसका हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये गामा रेडिएशन हो गया जिसकी भेदन क्षमता या पेनिट्रेटिंग पावर जो है सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में सबसे ज़्यादा होती है। ठीक है, तो हम नेक्स्ट इसमें करते हैं रेडियो, ये क्या आता है इसके बाद एक्सरे आता है। क्या आता है बेटा, एक्सरे। ठीक है, तो एक्सरे जो है, एक्सरे, तो एक्सरे का इस्तेमाल कहाँ पर होता है, तो इसका भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। देखें यहाँ पर एक्सरे स्टोरेज फास्फोरस।
ठीक है, तो एक्सरे का इस्तेमाल तो हम लोग ज़्यादातर देखा होगा कि जैसे हड्डी टूट गई किसी की, हाथ पैर टूट गया तो उसको एक्सरे करा लेते हैं सीधा चेस्ट या छाती के अंदर जो फेफड़ा है हमारा या उसकी पसली है उसकी जांच के लिए करते हैं। लेकिन उसके और भी बहुत सारे इस्तेमाल होते हैं, जैसे क्रैक इन बिल्डिंग, अगर कोई बिल्डिंग है वो क्रैक हो गई, क्रैक्स इन बिल्डिंग, तो उसका भी एक्सरे कराया जाता है, क्योंकि अगर उसका एक्सरे हो जाएगा तो पता चल जाएगा कि कहाँ से बिल्डिंग क्रैक है, तो इसलिए पूरी बिल्डिंग को नहीं गिराना पड़ता है। तो आप देख लीजिए इसमें एक्सरे का कहाँ क्रिस्टलोग्राफी लिखा है। क्रिस्टलोग्राफी का मतलब होता है कोई क्रिस्टल है, क्रिस्टल का मतलब होता है कोई भी पदार्थ है उसके अंदर का जो स्ट्रक्चर है कि उसकी बनावट कैसे होती है, तो वहाँ एक्सरे कर लेते हैं, वो अंदर का संरचना या उसकी बनावट बता देता है कि वो किस लिए है। तो जैसे क्रिस्टल प्रोटीन का स्ट्रक्चर पता करना है, डिफ्रैक्टोमेट्री का मतलब जैसे मान लीजिए ये कोई ईंट है या कोई पत्थर है, अगर इसके अंदर एक्सरे डालेंगे तो इसका फोटो जो है स्क्रीन पर आ जाएगा, स्क्रीन पर आ जाएगा तो ये बता देगा कि ये ईंट या पत्थर या स्टोन किस तरीके का है, इसके अंदर की बनावट कैसी है, तो वो भी जो है ना एक्सरे से ही पता चलता है। तो माइक्रोस्कोपी में इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, इनका भी स्ट्रक्चर पता करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। तो डेटा स्टोरेज में ऑप्टिकल स्टोरेज, एनालॉग स्टोरेज और quality control, material science, neutron, radiography, ये सब इसके क्या है, फील्ड है। लेकिन ज़्यादातर इस्तेमाल कहाँ होता है कि बोन फ्रैक्चर में हड्डी के टूटने पर किस तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है, एक्सरे किया जाता है। और एक्सरे की खोज किसने किया था, रोंटजन ने किया था। ये नाम आप नोट कर लो, रोंटजन। इसलिए इसको हम रोंटजन रे भी कहते हैं, रोंटजन रे या रोंटजन विक्रे विकिरण भी कहते हैं, क्योंकि इन्होंने इसकी खोज किया था एक्सरे की। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा एक्सरे भी हो गया। और एक्सरे के बाद आता है आपका यूवी लाइट। अभी हमने देखा था ना कि यूवी लाइट में तीन रेंज होती है, यूवी ए, यूवी बी, यूवी सी। तो इसमें देखिए सबसे कम खतरनाक कौन है, सबसे ज्यादा खतरनाक कौन है। तो जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है वो कम खतरनाक होती है, जिसकी वेवलेंथ कम होती है वो ज्यादा खतरनाक होती है। तो अब आप देखिए अल्ट्रावायलेट रे, यूवी सी, यूवी बी, यूवी ए, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन ए, तो हमारी आंख की देखने की क्षमता या कैपेसिटी कहाँ से कहाँ तक होते हैं, तो 400 से लेकर 750 एनएम या नैनोमीटर या 400 से 800 नैनोमीटर, ये हमारा क्या है, विजिबल रेंज है। इसको बहुत ध्यान से समझना है। मतलब हमारी आंख जो है सिर्फ इसी रेंज को देख पाती है, इससे ज्यादा हो जाएगा तो भी नहीं देख पाएंगे, इससे कम हो जाएगा तो भी नहीं देख पाएंगे। अब आप देखिए, जिसको हम बोलते हैं दृश्य, दृश्य रेंज या दृश्य परास बोलते हैं इसको, दृश्य परास बोलते हैं। मतलब हमारे यहाँ इन्हीं लाइट को, इन्हीं तरंग दैर्ध्य को देख पाते हैं, उससे कम और ज्यादा को नहीं देख पाते। अब आप बताइए यहाँ, तो जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी वो जो है क्या होगी, कम खतरनाक होगी। तो अब आप जानते हैं कि ऊपर सूर्य से सारी लाइट आती है विबग्योर, तो विबग्योर में ए बी सी तीनों है। तो यूबी सी 100 से 280 नैनोमीटर होता है, यूबीबी 280 से 315 होता है, यूबीए 315 से 400 होता है। तो हमारे जो वायुमंडल है उनमें कौन-कौन से लेयर है, ठीक है। तो जो हमारा वायुमंडल है उसमें जो है कई लेयर होती है। सबसे नीचे ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर इसको बोलते हैं क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल बोलते हैं। ये है समताप मंडल। तो समताप मंडल का जो टेम्परेचर होता है हमेशा समान रहता है, यहाँ पर मौसम शांत रहता है। लेकिन सबसे ज्यादा आंधी, तूफान, झंझावात या धूल भरे आंधी, बादल, बारिश, जो शोरगुल, दुनिया भर का जो दुर्घटना या घटना होती है वो कहाँ होता है, क्षोभ मंडल में होता है, जो ग्राउंड स्टेट से 15 किलोमीटर के बीच में होता है। 15 से लेकर 50 के बीच में क्या होता है, स्ट्रेटोस्फेयर। तो अगर हमसे पूछा जाए ओजोन लेयर या ओजोन की जो परत होती है वायुमंडल के किस लेयर में होते हैं, तो बोलेंगे समताप मंडल में होता है। हवाई जहाज जो पायलट होता है किस रेंज में, किस मंडल में उड़ाता है, तो उसको बोलेंगे स्ट्रेटोस्फेयर। मौसम शांत कहाँ रहता है, सबसे ज्यादा शांत प्रिय मौसम, तो वो भी कहाँ होता है, समताप मंडल में। तो इस तरीके से ये रेडिएशन आते हैं। और देखो यहाँ पर ध्यान से, हमारी धरती पर, हमारी धरती पर यूबीबी भी आते हैं, यूबीए भी आते हैं ये धरती पर, लेकिन जो यूबीसी है, यूबीसी जो है नहीं आ पाती है। कारण यूबीसी जो है यहाँ से आके जो समताप मंडल है उसके द्वारा इसको सोख लिया जाता है, एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, तो धरती पर ये नहीं आ पाती है। ध्यान से देना। तो सबसे ज्यादा खतरनाक कौन है, ये, और जो खतरनाक है उसी को समताप मंडल में वो जो ओजोन लेयर है उसको अवशोषित कर लेता है, जिसलिए हमारे जीवन को बचाने का कार्य और रक्षा करने का कार्य किसका होता है, ओजोन लेयर का होता है। अगर यही ओजोन लेयर खत्म हो जाए तो ये डायरेक्ट कहाँ आएंगे, धरती पर आएंगे, जिस पर रहने वाले पेड़ पौधे और मनुष्य सबको क्या होगा, नुकसान होगा, और सारे लोग क्या होंगे, स्किन कैंसर का शिकार हो जाएंगे। तो सबसे जो कॉमन बीमारी होते हैं अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से, वो कौन होते हैं? स्किन कैंसर या त्वचा कैंसर होता है। ठीक है, तो ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि यूवी लाइट से सबसे ज्यादा खतरनाक बीमारी कौन से होते हैं? स्किन कैंसर। लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि ये ओजोन लेयर इसको अवशोषित कर लेती है। तो हमारी धरती पर कौन कौन सी लेयर कौन कौन सी आती है? यूवीबी भी आ जाती है थोड़ा बहुत, यूवीए तो पूरी पूरी आ जाती है, लेकिन यूवी सी जो है नहीं आती है। यूवी सी जो है ओजोन लेयर के द्वारा क्या कर लिए जाते हैं? अवशोषित कर लिए जाते हैं। तो इस तरीके से हमने देखा कि गामा विकिरण का उपयोग, एक्सरे का उपयोग और यूवी का उपयोग, यूवी ये सारी तरंगे, ये सारी वेव्स किसमें आती हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में आती हैं। इसके बाद हम अभी पढ़ेंगे आईआर, माइक्रोवेव, रेड और रेडियो वेव। ठीक है, तो यहाँ तक इसको आप देखें, उसके बाद हम अगले क्लास में फिर आपसे मिलेंगे, उसके आगे वाले वीडियो को आगे बढ़ाएंगे।